Hello students, welcome back to the video. Students, previous three videos में हमने LM curve के बेसिक्स के बारे में जाना था। आज की वीडियो में हम LM curve किस तरीके से डिराइव करी जाती है वो हम सीखने वाले हैं। जिस तरीके से हमने लास्ट वीडियो में जाना था कि किस तरीके से money supply and money demand में इक्विलिब्रियम आता है, तो उसी की मदद से LM curve हमारी डिराइव होती है। आइए पहले money supply and money demand curve हम बनाते हैं। देखिए, हमने पढ़ा है कि मनी सप्लाई जो होती है वो कांस्टेंट होती है, इसलिए पैरेलल टू वो हमेशा क्या होती है, वाई एक्सिस होती है। तो सबसे पहले मनी सप्लाई कर्व मैं बना रहा हूँ यहाँ पर। ओके, तो ये मनी सप्लाई कर्व है और यहाँ पर मैं बना रहा हूँ downward sloping money demand curve. Okay, इसके मैं नाम लिख देता हूँ यहाँ पर। ये हमारी मनी डिमांड कर्व है, ये हमारी मनी सप्लाई कर्व है। ओके, एक्स एक्सिस आपका demand and supply for money देख रहा है और वाई एक्सिस आपका इंटरेस्ट रेट शो कर रहा है। यहाँ पर हमारा एक कांस्टेंट इंटरेस्ट रेट चल रहा है, उसको मैं डिनोट कर देता हूँ यहाँ पर। इसको मैं नाम दे देता हूँ आई, इंटरेस्ट रेट आई। ओके, अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, ध्यान से पढ़िए कि money demand equal to money supply है पॉइंट ई पर। ओके, यहाँ पर इसको मैं हम नाम रखता हूँ पॉइंट ई, इक्विलिब्रियम पॉइंट है, वेयर इंटरेस्ट रेट आई चल रहा है और क्वांटिटी क्यू जो है वो डिसाइड करी गई है मनी मार्केट इक्विलिब्रियम की। ओके, अब क्या हुआ, suppose level of income level of income rise करती है, Y1 से Y2 जाती है। सपोज आपकी level of income Y1 पर थी, अब लेवल ऑफ इनकम कंज्यूमर की बढ़ती है या फिर इकोनॉमी की लेवल ऑफ इनकम बढ़ती है, Y2 पे जाती है, तो इससे क्या होगा, मनी डिमांड जो होगा वो राइटवर्ड शिफ्ट होगा। आपको पता है जब भी लेवल ऑफ इनकम बढ़ती है तो मनी डिमांड का शिफ्ट होता है, हम ये पढ़ के आ चुके हैं। तो आइए हम सोचते हैं कि level of demand level of income बढ़ा है तो मनी डिमांड कर्व को हम नई मनी डिमांड कर्व बनाते हैं जो कि राइटवर्ड शिफ्ट हो जाएगी हमारी। देखिए, तो यहाँ पर हम एक नई मनी डिमांड कर्व बनाते हैं जो कि राइटवर्ड शिफ्ट होते हुए आपको दिखेगी। ओके, तो इससे क्या हुआ, ये एक नई मनी डिमांड कर्व आई मेरी MD1। Okay, ये राइटवर्ड शिफ्ट हो रखी है, लेकिन इससे देखने को क्या मिलेगा, आपका जो इक्विलिब्रियम पहले इस पॉइंट पे था ई, वो इक्विलिब्रियम यहाँ से शिफ्ट होके यहाँ पर आ जाएगा। ओके, लेकिन इस पॉइंट पे अगर मैं आगे बढ़ूँ, इंटरेस्ट रेट को अगर आगे देखूँ, तो ये पॉइंट पे क्या हो रहा है, ये पॉइंट पे आपका जो मनी डिमांड है वो तो ज़्यादा दिख रहा है मनी सप्लाई से, तो यहाँ पर तो इक्विलिब्रियम आ नहीं सकता। तो इक्विलिब्रियम यहाँ से यहाँ कैसे कैसे पहुँचा होगा? तो हमने लास्ट क्लास में जब एडजस्टमेंट सीखा था उसमें जाना था कि जब भी मनी डिमांड हमारा ग्रेटर होता है मनी सप्लाई से, तो उस समय क्या होता है, इंटरेस्ट रेट बढ़ता है। इक्विलिब्रियम तक पहुँचने के लिए इंटरेस्ट रेट क्या होता है, बढ़ता है। अब देखिए उसी को मैंने यहाँ पर लिखा है कि now at the interest rate I, I interest rate पर हमें क्या देखने को मिलेगा कि मनी डिमांड जो है वो ग्रेटर होगा मनी सप्लाई से, तो interest rate will start falling, interest rate sorry interest rate will start rising, interest rate rise करना शुरू करेगा टिल न्यू इक्विलिब्रियम, इवन जब तक अचीव नहीं होगा तब तक वो राइज करता रहेगा, और वहां जब इवन में पहुंच जाएगा तो नया इक्विलिब्रियम आएगा और इस पॉइंट पे मेरा मनी डिमांड जो होगा वो मनी सप्लाई के बराबर आएगा। मनी डिमांड जो होगा वो मेरा मनी सप्लाई के बराबर आएगा। I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा कंसेप्ट। ओके, आइए अब देखते हैं जब इक्विलिब्रियम यहाँ पर पहुंचेगा तो इंटरेस्ट रेट क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। इंटरेस्ट रेट आई से I dash में पहुंच जाएगा, यहाँ पर पहुंच जाएगा।
ओके, I one इसको मैं नाम दे सकता हूँ, यहाँ पर पहुँच जाएगा। ओके, अब देखते हैं कि इस इक्वेशन से ये जो हमने ग्राफ यहाँ पर बनाया है उससे एल एम कर्व किस तरीके से डिराइव होगा। तो देखिए एल एम कर्व जो डिराइव होता है उसके लिए जो हमें एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस लेना होता है, उसमें एक्स एक्सिस में रियल जीडीपी और वाई एक्सिस में हमें इंटरेस्ट रेट लेना होता है। जिस तरीके से हमने I S curve देखा था उस सेम वही है, ठीक है। वहाँ पर भी हमें एक्स एक्सिस में रियल जीडीपी लेना था और वाई एक्सिस में इंटरेस्ट रेट, या एल एम कर्व के लिए भी सेम लेना होता है। अब देखिए हमने देखा कि एक गिवन लेवल ऑफ इनकम, जब हमारी नेशनल इनकम जो थी वाई लेवल पर थी, सपोज वाई वन लेवल पर थी, तो उस समय ये इंटरेस्ट रेट मार्केट में प्रिवेल हो रहा था। ओके, इस कर्व को मैं थोड़ा आगे बढ़ाता हूँ। ओके, फिर हमने देखा कि जब हमारी इनकम लेवल बढ़ी, वाई वन से कहाँ हो गई, वाई टू हो गई। जब हमारी इनकम लेवल बढ़ी वाई वन से वाई टू हो गई, तो जो इंटरेस्ट रेट है वो भी क्या हो रहा है आपका, इंक्रीज हो रहा है। ओके, यहाँ से यहाँ पहुँच गया लेट से। ओके, अब ये दो पॉइंट मेरे पास आए हैं, इन दो पॉइंट के ऊपर को अगर मैं ज्वाइन करूं तो मेरी एक कर्व आ जाएगी, उस कर्व को हम यहाँ पर ड्रॉ करते हैं। ओके, तो ये दो पॉइंट को ज्वाइन करके जो मेरी यहाँ पर एक कर्व आई है, इस कर्व का नाम क्या होगा स्टूडेंट्स, इस कर्व का नाम ही होगा एल एम कर्व। ओके, और ये एल एम कर्व जो है अपवर्ड स्लोपिंग है, नीचे से ऊपर जाती हुई आपको दिखाई देगी। ओके, तो इस तरीके से एल एम कर्व डिराइव हुई है। यहाँ पर हमने मनी डिमांड और मनी सप्लाई की मदद से उनके इक्विलिब्रियम को देख के हमने एल एम कर्व को यहाँ पर डिराइव किया है। तो एल एम कर्व बेसिकली क्या शो कर रहा है, LM curve real GDP and interest rate के रिलेशन को शो कर रहा है। जहाँ पर हमारे जो पॉइंट्स ये आ रहे हैं वहाँ पर हमारी इकोनॉमी क्या है, इक्विलिब्रियम है। तो एल एम कर्व क्या शो करता है, LM curve रिलेशनशिप शो करता है किसके बीच में, real GDP and interest rate के बीच में रिलेशनशिप शो करता है, जहां पर हमारी इकोनॉमी जो होती है वो इक्विलिब्रियम होती है। तो लास्ट में जो हम अगर इसको समराइज करें, ये पूरे कंसेप्ट को जो हमने यहाँ पर सीखा है वो ये है कि now considering I interest rate at the level of Y one level of income, तो आई इंटरेस्ट रेट चल रहा था Y one level of income पर, ओके, और I one interest rate हो गया कब, जब Y two level of income हुआ, और हमें क्या मिल गया, हमारा एल एम कर्व मिल गया। तो जिस तरीके से हमने यहाँ पर देखा कि जब भी इंटरेस्ट रेट मार्केट में बढ़ेगा तो एल एम हमारी नेशनल इनकम जो होगी, नेशनल इनकम बोले या फिर रियल जीडीपी बोले, वो क्या होगी, बढ़-, बढ़ेगी। ओके, इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तो नेशनल इनकम हमारी बढ़ेगी, इंटरेस्ट रेट कम होगा तो नेशनल इनकम हमारी कम होगी। तो LM curve direct relation show करता है इंटरेस्ट रेट और रियल जीडीपी के बीच में। I hope आपको यहाँ तक सारे कंसेप्ट क्लियर हो गए होंगे। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक।